गुड मॉर्निंग और आज एक स्पेशल श्रृंखला हम लोग लेके आ रहे हैं। इस स्पेशल श्रृंखला में हम लोग ना गेस क्वेश्चंस को देखेंगे, जो क्वेश्चंस आ सकते हैं BPSC के एग्जाम्स में या सीडीपीओ में। ये ज़्यादा फोकस उन्हीं पर है कि या तो बीपीएससी में आएगा या फिर सीडीपीओ में आएगा, अदर एग्जाम में भी आ सकता है जैसे बिहार दरोगा या कुछ भी। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैंने इसको जो जिस फॉर्मेट में बनाया है ना, अपनी जो रद्दी की कॉपी कॉपी है जिस पे मैं रफ करता हूँ उसका उसको सीधा उठा के लाया हूँ। तो देखिए, तेरहवीं शताब्दी शताब्दी थर्टीन सेंचुरी थर्टीन सेंचुरी में बंगाल में प्रांतपति कौन था? तो गयासुद्दीन तुगलक था। तो गयासुद्दीन तुगलक ने किसके साथ युद्ध किया था? तो ये तिरहुत के राजा के साथ इसने युद्ध किया था। तो ये एक महत्वपूर्ण जो है वो डेटा बन जाता है। आपको हो सकता है कि किताब में कहीं देखने को मिले, लेकिन इस फॉर्म में देखने को नहीं मिले, तो ये आपको याद हो जाएगा। अगर साथ साथ नोट्स बनाते रहिएगा तो आपको मैक्सिमम बेनिफिट होगा। तो कोशिश करिए कि साथ साथ नोट्स जो है वो बनाते रहिए। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। चलिए अब बात करते हैं सूरत स्प्लिट की, ठीक है ना। सूरत स्प्लिट, सूरत स्प्लिट में क्या हुआ था? सूरत विभाजन में क्या हुआ था? सूरत विभाजन 1907 में हुआ था। इंडियन नेशनल कांग्रेस दो टुकड़ों में बट गई थी। कैसे? एक नरम दल में और एक गरम दल में, दो टुकड़ों में बट गई थी सूरत स्प्लिट में इंडियन नेशनल कांग्रेस। और इसका कारण क्या था? कारण मैं नीचे दे देता तो ज़्यादा अच्छा रहता। सूरत स्प्लिट का कारण क्या था? जो सूरत स्प्लिट का कारण क्या था? तो स्वदेशी आंदोलन के चलाने को लेकर, ठीक है ना, स्वदेशी आंदोलन चलाने को लेकर क्या था? मतभेद था। सूरत स्प्लिट का कारण क्या था? मतभेद। मतभेद का कारण क्या था? स्वदेशी आंदोलन चलाने के तरीके को लेकर। और उस समय अध्यक्ष कौन थे? तो रास बिहारी बोस थे अध्यक्ष। और फिर बाद में क्या हुआ? खूब ज़्यादा विवाद हुआ और इसके बाद आपस में 1916 में विलय हो गया। अब देखिए, यहाँ पे मैंने एक पॉइंट छोड़ रखा है, तो ये पॉइंट आप लोगों को कमेंट में बताना है कि भाई किसके कारण जो है फिर आपस में विलय हुआ। सूरत स्प्लिट तो हो गया, ठीक है, हमने देखा, लेकिन बाद में 1916 में जो विलय हुआ वो किस अधिवेशन में आपस में विलय हुआ? नरम दल और गरम दल का, नरम दल और गरम दल का विलय किस अधिवेशन में हुआ और किसके सहयोग से ये विलय हुआ? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, क्योंकि इसी डायमेंशन के कारण कई बार प्रश्न पूछा गया है, इसलिए हमने सूरत स्प्लिट को लिया है। चलिए आगे देखते हैं। लाला लाजपत राय। तो लाला लाजपत राय क्या क्या चीज़ थे ये जानना जरूरी है। तो लाला लाजपत राय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए थे। लाला लाजपत राय एक बार अध्यक्ष भी रहे थे, बाल गंगाधर तिलक अध्यक्ष का भी नहीं रहे थे। लाला लाजपत राय एक बार अध्यक्ष भी रहे थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए थे और क्या थे? आर्य समाजी थे। आर्य समाजी थे और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए थे लाला लाजपत राय। और क्या क्या थे ये अलग अलग डायमेंशन जो है, जैसे कि कौन सा पेपर निकालते थे और क्या क्या करते थे, अलग अलग डायमेंशन आप भी इसमें कुछ जोड़िएगा, मैं भी अपडेट करता रहता हूँ, या नीचे कमेंट में मैं मैं भी डालूंगा पिंड मैसेज में, और आप भी डालते रहिए। अभी तक जो हमारा ऑब्जर्वेशन है, उसमें इतना ही से क्वेश्चन घुमा है लाला लाजपत राय को, और भी घुमा है, जैसे पंजाब केसरी हो गया या फिर पेपर्स वाला इशू हो गया, तो उसको भी साथ में जोड़ते रहिएगा। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये टॉपिक बहुत अच्छा है। ये सबसे पहले सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था? ये हुआ था 1930 में। सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट कब हुआ था? तो 1930 में हुआ था। तो उसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन से और क्या क्या चीज़ जुड़ा हुआ था, इसको भी अगर इस डायमेंशंस को भी जोड़ देते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये बहुत अच्छा गेस है, ये टॉपिक भी और ये डेट भी। आगे देखते हैं, बिहार की बिहपुर की घटना का संबंध किससे है? बिहार में बिहपुर की घटना का संबंध है भारत छोड़ो आंदोलन से। बिहार में बिहपुर की घटना का संबंध है भारत छोड़ो आंदोलन में। ये बिहपुर कौन सी जगह पर है? ये बिहपुर कौन सी जगह पर है और बिहपुर से नेतृत्व किसने किया था? यह भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है। 1921 में गांधी जी उद्घाटन किए थे बिहार विद्यापीठ का और बिहार नेशनल कॉलेज का। ये दोनों कॉलेज कहाँ खोले गए थे? बिहार में पटना में खोले गए थे। और इस समय बिहार विद्यापीठ के कुलपति कौन थे और बिहार नेशनल कॉलेज के प्रिंसिपल कौन थे? ये भी एक महत्वपूर्ण कॉलेज बनता है। क्रमशः मजरूल हक और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे इस पद, इन पदों पर। जयप्रकाश नारायण जी ने अपनी पढ़ाई इसी कॉलेज में, बिहार नेशनल कॉलेज में पढ़ने के लिए अंग्रेजी शिक्षा को छोड़ दिया था। आज़ाद दस्ता, आज़ाद दस्ता सक्रिय था, कब सक्रिय था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। आज़ाद दस्ता कब सक्रिय था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। आज़ाद दस्ता कहाँ से ऑपरेट होता था? आज़ाद दस्ता कौन लोग मिलकर के चलाते थे और आज़ाद दस्ता में किस चीज़ की ट्रेनिंग दी जाती थी और आज़ाद दस्ता जो है उसका फिर बाद में क्या हुआ? तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं। तो आज़ाद दस्ता के सभी डायमेंशन को आप अगर तैयार कर लेते हैं तो बहुत अच्छा है, अन्यथा मैं टाइम टू टाइम बताता ही रहता हूँ, जब भी समय मिलता है मैं इन चीज़ों को बताता रहता हूँ। ये गेस क्वेश्चन है, तो गेस क्वेश्चन में यहाँ पर आप आगे देखेंगे। धारा 170, धारा 170 का संबंध किससे है? तो विधानसभा के गठन से। ये प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है, खास करके जब अगर कोई इलेक्शंस रिलेटेड कोई इशू जब आ रहा होता है ना, तब इस तरह का प्रश्न बनता है। धारा 170 का संबंध किससे है? तो विधानसभा के गठन से संबंधित है। देखिए एक और पूछा था कि भाई सिंध है, सिंध में है चन्हुदड़ो, ठीक है ना, सिंध एक प्रांत है, तो सिंध प्रांत कहाँ पर है? तो ये अभी जो है ना पाकिस्तान में पड़ता है ये। तो सिंध में है चन्हुदड़ो, और चन्हुदड़ो क्या है? तो हड़प्पा संस्कृति का प्रमुख केंद्र है चन्हुदड़ो, ठीक है। तो चन्हुदड़ो कहाँ पड़ता है? तो सिंध में पड़ता है। कई बार ये प्रश्न जो है इसके पूछे जाने की संभावना होती है, तो ये मेरा गेस है कि इस बार ये पूछा पूछा जा सकता है।
कि चन्हुदड़ो किस जगह पर है, तो वो सिंध में है। या ये पूछा जा सकता है कि हड़प्पा संस्कृति का एक महत्वपूर्ण स्थल इनमें से है और उसमें अलग अलग नाम दे देगा, जिसमें चन्हुदड़ो दे देगा, तो ये कहाँ पर है, सिंध में है। सारे डायमेंशंस को आप खुद भी अपना दिमाग लगा के कवर करिए। अब देखते हैं भरहुत और अमरावती, भरहुत प्लस अमरावती दोनों क्या थे, केंद्र थे। किसके थे, बौद्ध धर्म के। भरहुत और अमरावती केंद्र थे किसके, बौद्ध धर्म के। ये प्रश्न भी इस तरह के प्रश्न आए, आए जाने की संभावना है। मैंने क्या 20 साल के क्वेश्चंस को निचोड़ा है और उसमें से मुझे ये लगता है कि स्टैटिक जीके में ये सब प्रश्न जो है वो आ सकते हैं, तो इस हिसाब से मैंने इस गेस को तैयार किया है। तो भरहुत प्लस अमरावती क्या है, तो सेंटर है किसके, बौद्ध धर्म के। आगे देखते हैं इसको। दूरी निर्धारक कोस मीनार क्या है, कोस मीनार क्या है, तो एक दूरी निर्धारक एक सिस्टम था, उसको कोस मीनार बोलते थे। तो कोस मीनार क्या था, एक दूरी निर्धारक सिस्टम था। अब हम लोग देखते हैं कि एहोल दुर्ग मंदिर का निर्माण जो हुआ था किसके काल में हुआ था, चालुक्य काल में हुआ था। एहोल में दुर्ग मंदिर निर्माण हुआ था, कब हुआ था, तो चालुक्य काल में हुआ था। एहोल में दुर्ग मंदिर निर्माण हुआ था चालुक्य के काल में। द्वैध शासन, प्रांतीय कार्यपाल का दो भागों में विभाजन हुआ था। द्वैध शासन में क्या हुआ था, तो प्रांतीय कार्यपालिका का दो भागों में विभाजन हुआ था। तो ये कैसे हुआ था, तो मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों का कारण था द्वैध शासन। तो द्वैध शासन किसका कारण था, मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों का। अब देखते हैं फोर्ट विलियम कॉलेज कोलकाता, है ना। फोर्ट विलियम कॉलेज कोलकाता जो है वो किसके द्वारा था, तो लॉर्ड वेलेजली के द्वारा। तो ये भी आने की संभावना है इस तरह के ये प्रश्न भी। अब ये भी एक चीज़ ये है, सब कुछ तो हम लोग जानते हैं दयानंद सरस्वती के बारे में, लेकिन उनका जन्म कहाँ हुआ था, तो, तो दयानंद सरस्वती का जन्म जो था ना वो गुजरात में हुआ था। सत्रह सौ तिरसठ में अंग्रेज फैक्ट्री पटना में और इसको कब्जा किया था मीर कासिम ने। सत्रह सौ तिरसठ में अंग्रेज फैक्ट्री जो पटना में थी इस पर किसने कब्जा कर लिया था, तो मीर कासिम ने। सत्रह सौ तिरसठ में जो अंग्रेज फैक्ट्री थी पटना में इस पर कब्जा कर लिया था मीर कासिम ने। अब अग्निवृत्त, अग्निवृत्त क्या है, तो प्रशांत महासागर के तटीय क्षेत्रों के नवीन वलयाकार पर्वत श्रेणियाँ ये अग्निवृत्त हैं। अब देखिए टॉर्नेडो का मैंने बनाया है। टॉर्नेडो एक तरह का तूफान होता है। तो टॉर्नेडो कहाँ आते हैं, तो टॉर्नेडो आते हैं अमेरिका में। टॉर्नेडो जो एक तरह का तूफान है, इससे बड़ी हानि होती है। तो ये तूफान कहाँ आते हैं, ये तूफान आते हैं अमेरिका में।
देखिए भारत का भौतिक विभाजन, वैसे तो हम इसको थोड़ा डिटेल से देखेंगे तो प्रमुखतया जो है भारत का भौतिक भौतिक विभाजन देखिए तो पर्वत है, फिर पठार है और फिर मैदान है। ये बेसिक विभाजन है, पर्वत, पठार, मैदान, और भी चीज़ है, पेनिनसुला वगैरह है, पांच वगैरह भाग होंगे, लेकिन एक बेसिक विभाजन है जो कई बार आप एग्जाम में आएगा ना तो देखने को आ जाएगा कि भौतिक ऑप्शन से आपको पता चल जाएगा कि भाई क्या होना चाहिए। देखिए हिमालय की बात करते हैं, हिमालय है वृहत हिमालय, लघु हिमालय और foot hill foot hills of Himalayas, है ना। तो यानी फुट हिल्स ऑफ हिमालयाज क्या हो गया, तो शिवालिक, फुट हिल्स बोलते हैं इसको, foot hills of Himalayas, foot hills of Himalayas का कौन हो गया, शिवालिक हो गया। तो हिमालय तीन तीन भाग है, वृहत हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक। अब देखते हैं छोटा नागपुर पठार को। छोटा नागपुर पठार जो है ना वो आर्केडियन और ग्रेनाइट चट्टानों का बना है। छोटा नागपुर पठार आर्केडियन ग्रेनाइट बना है छोटा नागपुर पठार। अब देखिए ये भी कई बार प्रश्न आने की संभावना होती है कि 1916 में पटना हाईकोर्ट एस्टेब्लिश्ड हुआ था, पटना कॉलेज कब एस्टेब्लिश्ड हुआ था, या फिर पटना संग्रहालय कब एस्टेब्लिश्ड हुआ था, तो ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है। इस डायमेंशन पे भी अपना जो है सो हल्का सा सब दिमाग को घुमाना है। 1948 में दामोदर घाटी निगम एस्टेब्लिश्ड हुआ था, दामोदर निगम एस्टेब्लिश्ड हुआ था, दामोदर घाटी निगम 1948 में एस्टेब्लिश्ड हुआ था। आर्टिकल तीन सौ अड़सठ संबंधित है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से। कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंडमेंट करना हो तो आर्टिकल तीन सौ अड़सठ जो है संविधान संशोधन से संबंधित है। 180 डिग्री पूर्व देशांतर रेखा अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है। 180 डिग्री पूर्व देशांतर रेखा जो है वो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है। हार्ट ऑफ इंडिया बुक ये लिखी थी और इसके राइटर है Mark Tully. Heart of India जो है किताब लिखी थी मार्क टुली ने। इसमें कुछ बहुत बेहतरीन बातें लिखी हुई है। इसका जो कोट है ना वो बहुत अच्छा है, मतलब उस कोट को हर किसी को जानना चाहिए। तो ये कोट चलिए मैं अभी जल्द ही कब बता दूंगा यहीं पे मार्क टुली ने क्या लिखा था अपने इस कोट में, जिसके कारण ये किताब इतनी महत्वपूर्ण है। गोल्डन जुबली अकाई कप ये क्रिकेट से संबंधित है। गोल्डन जुबली अकाई कप जो है वो क्रिकेट से संबंधित है। स्वर्ण अश्व ट्रॉफी ये बर्लिन फिल्म उत्सव में दिया जा रहा है। स्वर्ण अश्व ट्रॉफी जो है वो बर्लिन बर्लिन फिल्मोत्सव में दिया जा रहा है, दिया जाता है किसमें? बर्लिन बर्लिन फिल्मोत्सव में। कौन सा? स्वर्ण अश्व, गोल्डन हॉर्स। गामा किरणें उच्च ऊर्जा वाली विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। किसमें? तो हाई फ्रीक्वेंसी की गामा किरणें उच्च ऊर्जा वाली विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं। गामा किरणें, अल्फा किरणें और बीटा किरणें, उनमें और क्या-क्या गुण है इसको भी एक बार देख लेना अच्छा रहेगा।
नाभिकीय ऊर्जा परिवर्तन है पिंड का ऊर्जा में। देखिए, पहले ये माना जा रहा था कि पिंड का ऊर्जा में परिवर्तन नहीं हो सकता है, लेकिन आइंस्टीन ने बताया कि पिंड का ऊर्जा में परिवर्तन हो सकता है और बाद में ये थ्योरी सच साबित हुई और पिंड का ऊर्जा में परिवर्तन हुआ। तो नाभिकीय ऊर्जा परिवर्तन है पिंड का ऊर्जा में। पित्त का उत्सर्जन होता है यकृत के द्वारा। पित्त का जो उत्सर्जन होता है वो होता है यकृत के द्वारा। कॉपर सल्फेट का घोल जल में नीले लिटमस को लाल बना देता है। कॉपर सल्फेट का जो घोल है जल में नीले लिटमस को लाल बना देता है। एसिटिक अम्ल एक कमजोर अम्ल है क्योंकि इसका आयोनियन निम्न होता है। एसिटिक अम्ल एक कमजोर अम्ल है क्योंकि इसका आयोनियन निम्न है। एक त्रिआधारीय अम्ल का अणुभार एक सौ छिहत्तर है, इसका समतुल्य यानी इक्विवेलेंट होगा। तो ये बहुत सिंपल है। देखिए इसमें चूंकि यहाँ अम्ल त्रिआधारीय है, अम्ल की संयोजकता तीन होगी, अणुभार एक सौ छिहत्तर है, इसलिए अणुभार बराबर समतुल्य भार गुने संयोजकता बराबर one seventy six by three equal to fifty eight point six six. Common है, कॉमन मैथमेटिक्स से भी ये निकल जाएगा। तांबे की मिश्र धातु पीतल है, ठीक है ना। तांबे की जो मिश्र धातु ये पीतल है, इसका एक फॉर्मूला भी मैंने आगे लिख रखा है, वो भी दिखा देता हूँ। चित्र खींचते समय धातु की हेलाइड है तो वह है चांदी। चित्र खींचते समय धातु के हेलाइड है चांदी। जर्मन सिल्वर में क्या क्या होता है? सी यू जेड एन एवं एन आई, ठीक है ना। C U plus Z N plus N I अगर हम लिखेंगे तो जर्मन सिल्वर बन जाएगा। कॉपर, जिंक और nickel, C U Z N N I, German silver. संचायकों में समतुल्य प्रयुक्त अम्ल है H two S O four. संचायकों में प्रयुक्त अम्ल कौन सी है? तो यह है H two S O four. देखिए बी ट्वेल्व को क्या बोलते हैं? कोबाल्ट बोलते हैं, ठीक है ना। इसका इस्तेमाल काफ़ी होता है खास करके कैंसर के उपचार में, तो इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है। बी ट्वेल्व क्या है? तो कैंसर के उपचार के लिए है ये, और क्या है ये? कोबाल्ट है। बी ट्वेल्व क्या है? तो ये कोबाल्ट है। आगे देखते हैं, चलिए एक कॉमन सा सवाल को हल करते हैं कि सत्रह सौ उनतीस को दो प्राकृतिक संख्याओं के घनों के योग के रूप में लिखा जा सकता है। इन संख्याओं में एक है। देखिए तो एक सत्रह सौ उनतीस से इसको कैसे लिखा जा सकता है? Ten to power Q plus nine to power Q, ठीक है। तो इसका उत्तर नाइन हो जाएगा कि सत्रह सौ उनतीस को दो प्राकृतिक संख्याओं के घनों के योग के रूप में लिखा जा सकता है। इन संख्याओं में एक है, तो ऑप्शन में नाइन दिया हुआ था तो हम लोग देखते हैं नाइन हो जाएगा यहाँ से। पूर्ण स्वराज का लक्ष्य अधिवेशन, देखिए उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में जो है 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को रात के 12 बजे के करीब रावी नदी के तट पे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पूर्ण स्वराज का लक्ष्य रखा और उस समय झंडा फहराया। रावी नदी के तट पर यह सारा हुआ था और उन्होंने बोला था कि नहीं, अब हम लोग हर साल जो है स्वतंत्रता दिवस जो है छब्बीस जनवरी छब्बीस जनवरी को मनाया करेंगे। तो पूर्ण स्वराज का लक्ष्य जो है लाहौर अधिवेशन में रखा गया था कब? उन्नीस सौ उनतीस में। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को आधी रात के समय रावी नदी के तट पर जवाहरलाल नेहरू ने झंडा फहराया था, तिरंगा झंडा फहराया था उन्होंने वहाँ पर। 6 अप्रैल 1930 को दांडी में सविनय अवज्ञा आंदोलन का आह्वान किया था महात्मा गांधी ने। कब किया था? 6 अप्रैल 1930 को। कहाँ पर? दांडी में। दांडी कहाँ पर है? दांडी गुजरात में पड़ता है। नमक के ऊपर काफ़ी टैक्स बढ़ा बढ़ा दिया था अंग्रेजों ने, तो उसी के विरोध में था ये। 7 अगस्त 1942 मुंबई के ग्वालियर टैंक मैदान। 7 अगस्त 1942 मुंबई के ग्वालियर टैंक मैदान में ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस की बैठक हुई। 7 अगस्त 1942 को मुंबई के ग्वालियर टैंक मैदान में ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस की बैठक हुई और 8 अगस्त को क्विट इंडिया मूवमेंट यानी भारत छोड़ो आंदोलन का सूत्रपात हो गया। 8 अगस्त 1942 को क्विट इंडिया मूवमेंट यानी भारत छोड़ो आंदोलन का सूत्रपात हो गया। 7 अगस्त 1942 को ग्वालियर टैंक मैदान में ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस की बैठक हुई। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण है। अब देखते हैं बंग भंग। इस यहाँ ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है, यहाँ से हमेशा क्वेश्चन बनते हैं और कई बार यहीं पे उलझा दिया जाता है। लॉर्ड कर्जन ने बंग भंग किया था। कब किया? 16 अक्टूबर 1905 को यह प्रभावी हुआ। इस दिन शोक दिवस मनाया गया बंगाल में। शोक दिवस कब मनाया गया? तो 16 अक्टूबर 1905 को। कारण क्या था? तो बंग भंग। बंग भंग किसने किया था? लॉर्ड कर्जन ने। बंग भंग क्यों किया था? क्योंकि जो बंगाल का प्रांत था वो काफ़ी बड़ा था और इसको खास करके इसलिए बांटा गया ताकि हिंदू मुस्लिम में स्पष्ट विभाजन पैदा किया जा सके। और 7 अगस्त 1905 कलकत्ता टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा रविन्द्रनाथ टैगोर ने की और उस समय उन्होंने गीत गाया था अमार सोनार बंगला, जो अब राष्ट्रगीत है बांग्लादेश का। 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई। रविन्द्रनाथ टैगोर ने गीत गाया अमार सोनार बंगला, जो राष्ट्रगीत बना बांग्लादेश का। तो बंग भंग काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। बंग भंग का मतलब होता है बंगाल का विभाजन, और बंगाल का विभाजन जो था इसको किसने किया था? तो लॉर्ड कर्जन ने। कब प्रभावी हुआ? 16 अक्टूबर 1905 को। अब ये बताइए घोषणा कब की थी? यहाँ से भी प्रश्न आता है घोषणा कब की थी। तो ये पूरे टॉपिक को आप तैयार कर लीजिए। कुछ इसमें आप और आपको बताना है तो एकदम कमेंट बॉक्स खुला है, बिल्कुल कमेंट करते रहिए। कोई प्रश्न भी पूछना है तो बिल्कुल कमेंट करिए, लगभग हर एक कमेंट का मैं जवाब देता हूँ।
अब देखिए, प्राचार्य थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है ना। अभी मैंने इसको दोबारा लिया है। 6 फरवरी 1921 को महात्मा गांधी ने बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय पटना और बिहार विद्यापीठ की आधारशिला जो बनाई थी, तो बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय के प्राचार्य थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और बिहार विद्यापीठ के कुलपति थे मजरूल हक। ये रिपीट किया है हमने, तो ये समझिए कितना महत्वपूर्ण होगा। 6 फरवरी 1921 को महात्मा गांधी ने बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय पटना, प्राचार्य थे इसके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और बिहार विद्यापीठ कुलपति थे मजरूल हक, ये स्थापित किया। ये अंग्रेजों के शिक्षण संस्थानों के अगेंस्ट में खड़ा एक आंदोलन था। अब देखिए उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी बिहटा में, ठीक है ना, आश्रम बनाया स्वामी सहजानंद ने, संगठित करने को भूमिहार और ब्राह्मणों को। और उन्नीस सौ उनतीस में बिहार प्रादेशिक किसान सभा की स्थापना हुई। प्रथम सचिव थे इसके श्री कृष्ण सिन्हा, कृषि कृष्ण सिंह लिखते हैं, है ना, ये ज़्यादा ठीक रहेगा। प्रथम सचिव थे बिहार प्रादेशिक किसान सभा के। आगे देखते हैं, देखिए सिंध पाकिस्तान में है चन्हुदड़ो, ये किस कहाँ पर है? सिंधु नदी के किनारे पड़ता है ये, ठीक है ना, सिंध में है। हड़प्पा का एक महत्वपूर्ण स्थल है। अभी हमने इस चीज़ को लिया था थोड़ी देर पहले ही, चूँकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर दो-, दोबारा अगर कोई चीज़ मैं इसी क्लास में बता रहा हूँ तो समझिए कि वो एकदम पक्का है कि आने का संभावना है। तो सिंध पाकिस्तान में हुआ था, चन्हुदड़ो में, सिंधु नदी के किनारे है चन्हुदड़ो। इसका उत्खनन किया था उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में गोपाल मजूमदार ने। किसने किया था? गोपाल मजूमदार ने उन्नीस सौ इकतीस में इसका उत्खनन किया था। अब बात करते हैं इल्तुतमिश की। इल्तुतमिश जो था वो हत्या कर दिया आराम शाह की और गद्दी हथिया लिया, ठीक है ना। इल्तुतमिश जो था वो गुलाम वंश के शासक आराम शाह की हत्या किया और गद्दी हथिया लिया, ठीक है ना। और इसका उत्तराधिकारी जो था कुतुबुद्दीन ऐबक जो था, ये गुलाम था, इसका उत्तराधिकारी था आराम शाह, लेकिन बारह सौ ग्यारह में हत्या कर दिया और गद्दी हथिया लिया कौन? इल्तुतमिश। तो ये होता ही है, गद्दी हथियाने के लोग ये सब चीज़ अतिक्रम करते रहते हैं। डब्ल्यू सी बैनर्जी 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को 12 बजे बम्बई गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे। देखिए लॉर्ड वेलेजली, लॉर्ड वेलेजली का भी काफ़ी नाम है, तो हम लोग लॉर्ड वेलेजली को देखते हैं। तो लॉर्ड वेलेजली जो है ना, वो नागरिक सेवा भर्ती हेतु फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किए। लॉर्ड वेलेजली जो है वो फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किए नागरिक सेवा भर्ती के लिए, और सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली ने ही शुरू की थी। सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ जिसमें टीपू सुल्तान मारा गया, उस समय भी लॉर्ड वेलेजली थे। देखिए इन, इन लोगों को जो है ना, ये शैतान थे ये लोग दरअसल, लेकिन अपने नाम के पीछे लॉर्ड लगा लगा के इन्होंने ना मतलब भगवान को ही बदनाम कर दिया। तो सहायक संधि पद्धति कौन लेके आए? तो लॉर्ड वेलेजली। नागरिक सेवा भर्ती हेतु फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की और सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में आंग्ल मैसूर युद्ध किया जिसमें टीपू सुल्तान मारा गया।
अब देखते हैं लॉर्ड हार्डिंग सेकेंड को। 1914 में है लॉर्ड हार्डिंग। 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार लगाया और राजा जॉर्ज पांच पंचम जो है उस समय में आए थे, ठीक है। तो उन्नीस सौ बारह दिसंबर 1911 में, ये 1911 है लिखा हुआ, 1911 सेकेंड का कार्यकाल। तो लॉर्ड हार्डिंग सेकेंड जो है 1911, 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार लगाया, जिसमें राजा जॉर्ज पंचम आए। और इसमें क्या क्या चीज़ हुआ, तो उसमें एक ये भी बात हुई कि बिहार को अलग करने की बात बात तो हुई ही, साथ में ये भी घोषणा हुई कि आ, ये भी घोषणा हुई कि कलकत्ता से जो राजधानी है ना वो ट्रांसफ़र हो जाएगी दिल्ली में, क्योंकि अंग्रेज काफ़ी परेशान हो चुके थे क्रांतिकारी आंदोलनों से। अब देखते हैं भौतिक रचना तथा धरातल के स्वरूप के अनुसार भारत के पांच भागों में बांटा गया है। अभी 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 हमने देखा था कि तीन भाग था, पर्वत, पठार और मैदान, लेकिन असल में इसको जो बांटा गया है भारत को पांच भागों में बांटा गया है। तो पांचों भागों को देखते हैं। उत्तरीय पर्वतीय मैदान है, विशाल मैदान है, उत्तरी पर्वतीय मैदान है भारत का अंग, विशाल मैदान है, प्रायद्वीपीय पठार है, मरुस्थलीय प्रदेश है और समुद्र तटीय मैदान है। तो ये पांच भाग हैं भारत के भौगोलिकता के अनुसार से। ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको देख लेना है कि क्या सही रहेगा। आगे देखते हैं कि एस्चुरी ये बनाती है यहाँ पर, ठीक है ना, खंभात की खाड़ी में तेरह सौ बारह किलोमीटर ये चलती है और अमरकंटक से निकलती है, विंध्याचल से निकलती है ये, और एक हज़ार सत्तावन मीटर ऊंचाई है इसकी समुद्र तल से, और खंभात की खाड़ी में गिरती है। अब आपको ये बताना है कि नदी कौन सी है। अमरकंटक से निकलती है विंध्याचल में, जिसकी समुद्र तल से ऊंचाई है एक हज़ार सत्तावन मीटर, तेरह सौ बारह किलोमीटर का सफ़र तय करके एस्चुरी बनाते हुए खंभात की खाड़ी में गिरती है। आपको इस नदी का नाम बताना है, ठीक है ना। मैंने जानबूझ के यहाँ पे नहीं लिखा है कि कौन सा नदी है, हिंट्स मैं दूंगा नहीं, ठीक है। आपको नॉर्मली आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। कई सारी मैं क्लासेस लेता हूँ, देखने वालों की संख्या भी ठीक ठाक होती है, लेकिन कोई सिर्फ लाइक का कई बार बटन दबा देते हैं, लेकिन वो ये नहीं बताते। लाइक देख के बहुत अच्छा लगता है, जितने लाइक्स होते हैं मुझे अच्छा लगता है। स्वाभाविक सा बात है कि मैं बोलता नहीं कभी भी कि लाइक करिए, लेकिन अच्छा लगता है लाइक करने पर। और तो ज़रूर आप बताइए किस किस नदी के बारे में ये बता रहा हूँ मैं, ठीक है ना। विंध्याचल से निकलती है, अमरकंटक से, एक हज़ार सत्तावन मीटर समुद्र तल से ऊंचाई है इसकी, खंभात की खाड़ी में गिरती है और जब गिरती है तो तेरह से बारह किलोमीटर का सफ़र कर चुकी होती है और एस्चुरी बनाती है ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सोना की खान, सोना की खान कहाँ मिलती है? तो मुंगेर का करमाटिया क्षेत्र में, ठीक है ना। सोना कहाँ मिलता है बिहार में? तो मुंगेर में। कहाँ पर? तो मुंगेर का करमाटिया क्षेत्र में सोना मिलता है।
गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य उन्नीस सौ सड़सठ में केस हुआ था, जिसमें संविधान संशोधन किया गया। किसी भी भाग में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ एवं मूल अधिकार शामिल इसमें किया गया, ठीक है ना। तो गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य उन्नीस सौ सड़सठ में संविधान संशोधन हुआ। किसी भी भाग में हो सकता है संविधान संशोधन, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ एवं मूल अधिकार इसमें शामिल है, यानी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में भी संशोधन हो सकता है और मूल अधिकार में भी संशोधन हो सकता है, लेकिन संविधान के मूल ढांचे के साथ छेड़छाड़ नहीं की जा सकती है। ये महत्वपूर्ण चीज़ है। 2011 में साक्षरता दर बिहार की थी इकसठ दशमलव एट टू परसेंट, पुरुष साक्षरता दर है इकहत्तर पॉइंट टू परसेंट और महिला साक्षरता है इक्यावन दशमलव पाँच परसेंट। अभी चूँकि 2021 की जनगणना हुई नहीं है, इसलिए यही डेटा महत्वपूर्ण है। तो साक्षरता दर बिहार में क्या है, इकसठ दशमलव आठ दो और पुरुष साक्षरता है इकहत्तर दशमलव दो और महिला साक्षरता है इक्यावन दशमलव पाँच परसेंट। अब देखते हैं कि प्रथम जो लोकसभा थी उस समय अध्यक्ष कौन थे। ये सारा मैं गेस क्वेश्चन बता रहा हूँ, यही जो भी प्रश्न आएगा ना यहीं के आसपास घूमेगा, इससे बाहर नहीं जाएगा। बीपीएससी अभी सड़सठ हो, अड़सठ हो, उनहत्तर हो, सत्तर हो, जो भी एग्जाम लेगा यहाँ से प्रश्न आपको नहीं बाहर जाने वाला है। बस डायमेंशंस को कवर करिए। कई बार आप पढ़ तो टॉपिक तो पढ़ लेंगे, लेकिन डायमेंशन अगर चेंज कर देगा तो वहाँ पे फंसने का डर होता है। तो ये सारे टॉपिक्स का मैंने कोशिश किया है कई डायमेंशंस को पकड़ने का, फिर भी आप अपने तरीके से भी डायमेंशंस को देखिए। तो प्रथम लोकसभा में अध्यक्ष कौन थे? तो जीवी मावलंकर थे। उपाध्यक्ष कौन थे? तो अनंत सैनम आयंगर। अध्यक्ष थे जीवी मावलंकर और उपाध्यक्ष थे अनंत सैनम आयंगर। अब देखते हैं गामा किरणें। अभी अभी गा-, गामा किरणों को हमने देखा था, क्या है ये? तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। इसकी खोजकर्ता कौन थे? तो हेनरी बैकुरल थे। फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? Ten to power twenty hertz hertz से लेके ten to power eighteen hertz तक होती है। वेवलेंथ कितनी होती है? तो दस पर पावर माइनस फोर्टीन एम से दस पर पावर माइनस दस एम के बीच में होती है। गामा किरणें हैं, क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। खोजकर्ता कौन थे? तो हेनरी बैकुरल। फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? Ten to power twenty hertz से ten to power eighteen hertz. Wavelength कितनी होती है इसकी? तो ten to power minus fourteen M से लेकर ten to power minus ten M के बीच में होती है। तो ये सब जो फैक्ट है ना, घोट लीजिए, इसको लिख लीजिए, नोटबुक लिख के ही पढ़िए, बिना नोटबुक के ये, ये कम से कम ये क्लास मत पढ़िए बिना नोटबुक के। पीतल देखते हैं, पीतल में क्या होता है? तो कॉपर प्लस जिंक सत्तर परसेंट होता है कॉपर और जिंक होता है तीस परसेंट। जर्मन सिल्वर में क्या होता है? कॉपर होता है, जिंक होता है, निकल होता है। कि क्या परसेंटेज होता है? साठ percent, twenty percent, twenty percent.
जीव विज्ञान बायोलॉजी, इसके पिता को, पिता कौन थे जीव विज्ञान के? तो ये थे एरिस्टोटल। और शब्द जो है लैमार्क फ्रांस ने दिया था और ट्रेविरेनस जर्मनी ने 1801 में ये दिया था शब्द। लैमार्क और ट्रेवेलिनस दोनों ने मिलकर 1801 में इसको बोला था जीव विज्ञान। इसके पिता कौन है? तो एरिस्टोटल है। ये भी कई बार पूछा गया है और पूछा जाने का पूरा संभावना होता है। अब देखते हैं बाल्टिक सागर। बाल्टिक सागर जो है ना, उसके किनारे जो है वो एक शहर है पीटर्सबर्ग। स्थापना कब हुआ था इसका? 1703 में। और इसको पहले ना इसका उन्नीस सौ चौबीस में इसका नामकरण लेनिनग्राद किया गया था और उन्नीस सौ इक्यानवे में फिर पुराना नामकरण इसका हो गया। बाल्टिक सागर के पास पड़ता है एक नदी है नेवा नदी। नेवा नदी के किनारे बसा हुआ है। बाल्टिक सागर के पास है वो क्षेत्र और नदी का नाम है नेवा नदी। वहाँ पर है सेंट पीटर्सबर्ग। स्थापना कब हुआ था? तो 1703 में। दो बार इसका नाम बदला जा चुका है। लेनिनग्राद भी इसी का नाम था और ये कई बैटल हुए हैं यहाँ पर, इसलिए ये जगह काफ़ी मशहूर है। तो चलिए ये आधे घंटे का ही क्लास रखूँगा मैं, है ना, यहाँ आधे घंटे की ही क्लास रखूँगा। यहाँ से मैं फिर अगेन से जो है वो क्लासेस को शुरू करूँगा। तो अभी के लिए इतना ही। आप इसको पढ़ते रहिए, ये क्लासेस रेगुलर रहेगी, एकदम रेगुलर रहेगी, एग्जामिनेशन से एक दिन पहले तक आएगी। बस लाइक और कमेंट करते रहिएगा और अच्छा इच्छा करे तो शेयर भी करिए। चलिए अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद।